स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल STUDENTSPARTNER में। मैं साहिल सर आज लेकर आया हूँ चार्ज, अर्थात Electric Charge यानी aavesh। Aavesh क्या है आज की इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में जानेंगे, क्योंकि यह रिलेटेड है Electricity से। तो Electricity का सबसे पहला टॉपिक हम चार्ज को पढ़ाने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं Electric Charge की। तो चार्ज को पढ़ाने से पहले हम आपको एक वीडियो दिखाना चाहते हैं। इस एनिमेशन के थ्रू आप समझिए कि Electric Charge क्या होता है। एक बैलून को जब आप किसी भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स के सामने ले जाते हैं तो नो इफेक्ट, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन जब हम उसे रब करते हैं, उसे हेयर से या फर से रब करते हैं, अब उस बैलून को किसी कांटेक्ट में ले जाते हैं तो वो अट्रैक्ट कर लेते हैं छोटे-छोटे पार्टिकल। सेम केसेस आप देखें कंघी में, कॉम्ब में, कॉम्ब जो आप अपने घर में यूज करते हैं वो कॉम्ब, उसको आप सूखे बाल से थोड़ा कुछ देर के लिए उसमें रगड़िए और रगड़ने के बाद जब आप उसे छोटे-छोटे पार्टिकल्स के पास, छोटे पेपर के टुकड़े के पास ले जाते हैं तो उसमें एक अट्रैक्शन का प्रॉपर्टी आ जाता है और वो कॉम्ब जो है अट्रैक्ट कर लेता। जब हम उसमें रगड़ते हैं तो उसमें अट्रैक्शन का प्रॉपर्टीज आ जाता है। तो चार्ज क्या है, इस वीडियो को आप इस एनिमेशन को देखने के बाद हल्का फुल्का तो थोड़ा बहुत समझ में आ ही गया होगा। तो आइए समझते हैं कि चार्ज होता क्या चीज़ है। चार्ज जो होता है it is a physical properties of matter that causes it experience a force of attraction and repulsion. यानी Electric Charge या फिर चार्ज जो है एक फिजिकल प्रॉपर्टीज है, किसी भी सब्सटेंस का एक फिजिकल प्रॉपर्टीज है जिसके कारण वो किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी ओर रिपल करता, सॉरी, अपनी ओर अट्रैक्ट करता है या फिर अपने से दूर रिपल कर देता। सेम टू सेम मैग्नेट वाला केस यहाँ पर आता है। तो ये होता क्यों है और ये किस प्रॉपर्टीज़ के कारण होता है, इसे हम आज के इस वीडियो में पूरा जानेंगे। तो सबसे पहले Electric Charge को आप समझ गए कि Electric Charge एक फिजिकल प्रॉपर्टीज है जिसके कारण कोई भी ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट या रिपल करता है, यानी आकर्षण करता है या विकर्षण करता है। तो चार्ज की खोज यानी aavesh की खोज करने वाले ग्रीक के एक साइंटिस्ट जिनका नाम थेल्स था, आज से करीब 600 साल पहले इन्होंने चार्ज की खोज कर ली थी। अर्थात अगर हम हिंदी में बात करें तो aavesh पदार्थ का एक ऐसा गुण है जिसमें जब पदार्थों को आपस में रगड़ा जाता है तो उनमें परस्पर इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान के फलस्वरूप आकर्षण का गुण आ जाता है। अर्थात जब भी दो ऑब्जेक्ट को हम आपस में रगड़ते हैं तो रगड़ने से उसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो जाता है, जिसके कारण वो इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाते हैं। तो ये क्यों और कैसे होता है, आइए जानते हैं। जाते हैं एकदम स्मॉलेस्ट फंडामेंटल पार्टिकल की ओर। हर सब्सटेंस जो बनाता है वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल से बने होते हैं, जिसे हम कहते हैं एटम्स। इस एटम्स की ओर हम चले जाते हैं। अगर हम एटम्स की बात करें तो डाल्टन ने कहा था कि एटम्स को हम लोग नहीं तोड़ सकते हैं, पर जब एटॉमिक थ्योरी आया था तो, तो कहा गया था कि एटम जो है अनडिविजिबल है, उसे हम नहीं तोड़ सकते हैं। लेकिन बाद में एटम को तोड़ दिया गया इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन में, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन में। तो आप इस फिगर से समझ सकते हैं कि किसी भी एटम का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है, जिसके बीच में आप देख सकते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन होते हैं, और साथ ही साथ ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटर ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन, ये जो आउटर ऑर्बिट है आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन इस आउटर ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, लेकिन न्यूक्लियस में होते हैं प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। अब समझिए ये जो चार्ज प्रोड्यूस होता है इसका सबसे बड़ा जो रीज़न है वो ये इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। तो कैसे होता है आइए समझते हैं। किसी भी एटम में होता है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। अगर हम चार्ज की बात करें तो प्रोटॉन का चार्ज होता है positively 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. C for coulomb, C यहाँ पर ऐसा यूनिट है। और इलेक्ट्रॉन का बात करें, सी का बात हम आगे करेंगे, इलेक्ट्रॉन का बात करें तो ये होता है negative 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. यानी कि दोनों में सेम चार्ज बट साइन अलग, पॉजिटिव चार्ज होते हैं एक में नेगेटिव चार्ज, यानी प्रोटॉन होते हैं पॉजिटिव चार्ज के, इलेक्ट्रॉन होते हैं नेगेटिव चार्ज के। लेकिन किसी भी एटम में number of proton and number of electron equal होते हैं। Number of proton is equal to number of electron, यानी जितने नेगेटिव चार्ज उतने ही पॉजिटिव चार्ज। अब पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज दोनों अगर इक्वल अमाउंट में रहेंगे तो ये टोटली न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, यानी एक एटम जो होता है वो फुली न्यूट्रल होता है। क्या होता है? ये न्यूट्रल होता है।
क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल होते हैं, जिसके कारण एक एटम न्यूट्रल होता है। और इसी तरह कोई भी सब्सटेंस बना होता है बहुत सारे एटम्स है, यानी इन्फिनिट नंबर ऑफ एटम्स है। यानी एक एटम जब न्यूट्रल है तो दूसरा एटम न्यूट्रल, तीसरा एटम न्यूट्रल, चौथा न्यूट्रल, यानी एक सब्सटेंस का बात कर लें तो वो पूरा सब्सटेंस ही न्यूट्रल है। जब ये न्यूट्रल है तो फिर चार्ज क्यों हो जाते? तो समझिए आगे, किसी भी एटम्स के प्रोटॉन जो होते हैं वो बीच में होते हैं, न्यूक्लियस में होते हैं, ये फिक्स होते हैं। प्रोटॉन का मूवमेंट नहीं होता है। इसमें जो चार्ज होता है वो इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं कि ये जंप कर जाते हैं, मूव कर जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से जितना अधिक दूर होते हैं वो उतना जल्दी जंप करेंगे। तो जब भी ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके दूसरे ऑर्बिट में चले जाएंगे, जैसा कि आप एनिमेशन में देख सकते हैं कि जब भी इलेक्ट्रॉन जंप करके दूसरे इलेक्ट्रॉन के दूसरे एटम्स के पास चल जाएंगे तो इसमें क्या होगा, number of proton is equal to था नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, था कि नहीं? Number of proton number of electron equal थे, लेकिन यहाँ से इलेक्ट्रॉन का चला जाना मीन्स माइनस की संख्या घट गई और पॉजिटिव की संख्या बढ़ गई, यानी ये इलेक्ट्रिकली पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन जिस सब्सटेंस में गया, जिस मैटर पे गया, उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा हो जाएगी तो वो नेगेटिवली चार्ज हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? नेगेटिवली हो जाएंगे, यानी उसमें नेगेटिव ज़्यादा हो जाएगा। और जिससे नेगेटिव निकल के गया है वहाँ पर नेगेटिव की कमी हो जाएगी, जिसके कारण वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस तरह से ये चार्ज हो जाएंगे, यानी जिसमें नेगेटिव की संख्या ज़्यादा वो नेगेटिवली चार्ज, और जिसमें पॉजिटिव की संख्या ज़्यादा वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। तो ये चार्ज किस तरह से होते हैं? ये नेगेटिव, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये जंप कब करते हैं? तो किसी भी चीज़ को चार्ज करने के दो तरीके हैं, ठीक है। चार्ज करने के दो तरीके बताएंगे। एक होता है कंडक्शन, दूसरा होता है इंडक्शन। ये दो तरीके से किसी भी ऑब्जेक्ट को चार्ज किया जा सकता है। यानी कि अगर आप किसी सबसे पहले कांटेक्ट में और नॉन कांटेक्ट में दोनों में बताएंगे कि जब एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट से रगड़ा जाता है तो रगड़ने के कारण आपस में ये जब परस्पर आपस में एक दूसरे के ऊपर फ्रिक्शन फोर्स लगाते हैं तो एक से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र दूसरे में हो जाता है। जब एक से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र दूसरे में हो जाता है तो जिसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो गया है वो इलेक्ट्रिकली नेगेटिव चार्ज उसमें एक्सेस हो जाएंगे, यानी वो इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर किसमें कब पॉजिटिव और किसमें कब नेगेटिव होता है, ये तो होता है, अ, बाय फ्रिक्शन वाला कंडक्शन होता है, इंडक्शन होता है। इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाना पड़ेगा कि चार्ज के तरीके से कौन-कौन से। तो चार्ज के मेथड बताएं, चार्जिंग बाय कॉन्टैक्ट यानी फ्रिक्शन करके या कंडक्ट, उसमें कंडक्टर जोड़ के कर सकते हैं। और इंडक्शन में क्या होता है, जब किसी चार्ज पार्टिकल को अनचार्ज पार्टिकल के करीब ला के रखते हैं तो बाय इंडक्शन वो चार्ज हो जाते हैं, यानी उसमें रीअरेंजमेंट हो जाता है इलेक्ट्रॉन्स का और प्रोटॉन्स का, जिसके कारण वो चार्ज हो जाते हैं। तो इसके लिए एक अलग सा वीडियो बनेगा कि चार्जिंग किस तरीके से होते हैं। तो यहाँ पर आप देख लिए कि जब दो ऑब्जेक्ट को आपस में रगड़ा जाता है तो रगड़ने के कारण उसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो जाता है। इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है। और जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो गया तो वो इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाते हैं। अब जब उस ऑब्जेक्ट को दूसरे के करीब ले जाया जाता है तो वो पॉजिटिव वाले को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेंगे, लेकिन नेगेटिव वाले को रिपल कर देंगे, क्योंकि वो नेगेटिवली चार्ज हो गया। तो देखो कब नेगेटिवली होता है, जब आप एक ग्लास रॉड को लेंगे, ग्लास रॉड को लेके सिल्क क्लॉथ में अगर आप उसको रब करेंगे तो आपका ये जो ग्लास रॉड है वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएंगे और वो सिल्क क्लॉथ नेगेटिवली चार्ज हो जाएंगे। इसी तरह एक आता है इबोनाइट रॉड। इबोनाइट रॉड को अगर आप एनिमल्स के फर में ले जाके रब करेंगे, जिस तरह से देख रहे हैं, इसको अगर आप रब करेंगे तो मेरा इबोनाइट रॉड जो है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा और एनिमल फर पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। अर्थात वो जो फर है उससे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो जाएगा इबोनाइट रॉड में। लेकिन सिल्क वाला में क्या होता है, उसमें से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो जाता है सिल्क क्लॉथ में, है ना। पॉजिटिव का ट्रांसफ़र नहीं होता है, पॉजिटिव अपने जगह में बने होते हैं। तो उसमें बोलिएगा कि सर इसमें एक्सेस कैसे हो गया प्रोटॉन, तो एक्सेस प्रोटॉन नहीं होता है, वहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल जाने के कारण, इलेक्ट्रॉन का वहाँ से ट्रांसफ़र हो जाने के कारण वो पॉजिटिव एक्सेस हो जाता है। लेकिन जिसमें इलेक्ट्रॉन चला जाता है उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसके कारण वो नेगेटिवली चार्ज हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर चार्ज की हम बात करें तो there are two types of charge. Types of electric charge कितने तरह के हुए, टू टाइप्स ऑफ। तो there are two types of electric charge.
एक में है positive charge and negative charge. कितने तरह के चार्ज होते हैं? Positive and negative charge. तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के जो दो तरह के चार्ज होते हैं, दोनों का साइन, एग्जाम्पल के लिए प्रोटॉन जो हो गया वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो होता है वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। अब क्या होता है कि जब अपोजिट चार्ज को यानी अनलाइक चार्ज को एक दूसरे के करीब रखा जाता है तो उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो जाता है और वे दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेते हैं। यहाँ जब एक पॉजिटिव चार्ज को एक नेगेटिव चार्ज के करीब रखा जाता है तो होता क्या है कि इसमें अट्रैक्शन होता है। तो क्यों होता है पॉजिटिव और नेगेटिव में अट्रैक्शन? तो देखिए, ये जो पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज एक फोर्स एग्जर्ट करती है, इससे एक जो फील्ड लाइंस निकलता है वो पॉजिटिव से निकलता है और वो नेगेटिव की ओर इंटर करता है। सेम टू सेम मैग्नेट में जिस तरह नॉर्थ और साउथ पोल से होता था ना, उसी तरह यहाँ भी है। पॉजिटिव चार्ज से एक electric field lines निकलती है और वो नेगेटिव की ओर जाती है, पॉजिटिव से निकलती है और वो नेगेटिव की ओर इंटर करती है, जिसके कारण नेगेटिव अपने अंदर लेता है और पॉजिटिव अपने से बाहर निकलता है फोर्स को, जिसके कारण इसमें अट्रैक्शन होता है। लेकिन जब दो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज को एक दूसरे के करीब रखा जाता है तो पॉजिटिव से भी electric field lines निकलते हैं और नेगेटिव से भी electric field lines निकलते हैं, जिसके कारण ये जब दोनों एक दूसरे के अपोजिट निकलते हैं तो एक जगह पर आके ये सटना चाहेंगे, और जब ये एक जगह पर आके सटना चाहेंगे तो ये फील्ड लाइंस जो होते हैं ये तो आपस में इंटरसेक्ट करते नहीं हैं, तो ये एक दूसरे को रिफल कर देता है इस तरह से, जैसा आप फिगर में देख रहे हैं, ये एक दूसरे को रिफल कर देता है और इस तरह से इसमें अट्रैक्शन नहीं बल्कि रिपल्सन होता है, क्योंकि दोनों से electric field lines same way में निकलता है, सेम डायरेक्शन में निकलता है। ठीक है, तो ये था, यानी कि अगर अपोजिट का बात करें तो अपोजिट यानी कि positive and negative charge attract each other. वहीं अगर सिमिलर चार्ज का बात करें या positive charge and a negative charge, या positive positive charge and negative negative charge always repel each other.
ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो electric field lines क्या होता है? Electric field lines are represent by a lines which is released from the positive charge and enter to the negative charge which show a electric field. Electric field lines हमेशा एक electric field को शो करता है। Electric field lines is from a positive charge to a negative charge. Electric field lines do not intersect और टच each other. ये दोनों लाइंस जो होते हैं एक दूसरे को कभी इंटरसेक्ट नहीं करते, जिसके कारण पॉजिटिव पॉजिटिव में रिपल्सन होता है, नेगेटिव नेगेटिव में रिपल्सन होता है। Electric field lines represent the path small positive charge would move in the electric fields. यानी electric field लाइन यह रिप्रेजेंट करते हैं फोर्स के पाथ को, यानी ये पॉजिटिव से निकल के वो नेगेटिव की ओर जाता है। आगे है, इसी अट्रैक्शन के कारण होता क्या है कि electrostatic force एग्जर्ट होता है। Electrostatic force same to same gravitational की तरह है। चार फंडामेंटल फोर्स होते हैं, चार में से एक है electrostatic force, एक होता है strong nuclear force, weak nuclear force, electrostatic force और ग्रेविटेशनल फोर्स। तो electrostatic force भी एक ग्रेविटेशनल की तरह ही होता है, लेकिन इसमें मास मायने नहीं रखता। यानी electrostatic force is a non contact force, it is a non contact force in which two charge object exert a force of attraction और रिपल्सन। अर्थात electrostatic force एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है जिसमें दो चार्ज पार्टिकल या फिर एक चार्ज पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को अपनी ओर अट्रैक्ट करता हो या रिपल करता हो, इसे हम electrostatic force कहेंगे। ये जो electrostatic force लगता है या तो दोनों चार्ज हो सकते हैं या इनमें से कोई एक चार्ज हो सकता है, ठीक है। ये होता है electrostatic force. Electric force क्या है? तो electric force क्या है? The electrical force is a push और pull exerted upon an object as a result of attraction between electrical charges. Electric force क्या होता है कि दो जो चार्जेस होते हैं, ये जो चार्जेस एक दूसरे पर फोर्स लगाता है जिसके कारण अट्रैक्शन या रिपल्सन होता है, यानी उनमें इंटरेक्शन होता है, इसी को हम electric force कहते हैं। जिससे एक पॉजिटिव चार्ज है एक नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है। आगे समझते हैं coulomb क्या। Coulomb is the SI unit of electric charges, अर्थात Electric charge का si unit coulomb होता है। इसे कैपिटल सी से डिनोट किया जाता है। Yes, coulomb is denoted by capital C.
ये coulomb जो होता है वो काफ़ी बड़ा चार्ज कैरी करता है। अगर एक इलेक्ट्रॉन का बात करें तो an electron possesses an negative charge of 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. अर्थात एक जो इलेक्ट्रॉन होता है 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb का चार्ज एक्सपीरियंस करता है। लेकिन 1 coulomb क्या, 1 coulomb को समझिए, 1 coulomb क्या है, किसी भी कंडक्टर में, किसी भी कंडक्टर में एक सेकेंड में एक एम्पियर की करंट को फ्लो कराने के वक्त जितना भी इलेक्ट्रॉन उसमें फ्लो कर जाता है उसे हम 1 coulomb कहते हैं। यानी कि एक कंडक्टर है, उस पर हम एक सेकेंड एक एम्पियर करंट फ्लो कराते हैं, एक सेकेंड एक एम्पियर का करंट फ्लो करवाते हैं। अब एक सेकंड जब एक एम्पियर का करंट फ्लो कराएँगे तो करंट कब फ्लो होता है, जब इलेक्ट्रॉन का फ्लोइंग होता है। तो एक सेकेंड में एक एम्पियर का करंट फ्लो कराने में जितना इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है उसे हम 1 coulomb कहते हैं। ये एक सेकंड, यानी किसी चालक में एक एम्पियर की करंट यानी विद्युत धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित करने पर उत्पन्न aavesh की मात्रा को coulomb कहते हैं। अर्थात the SI unit of electric charge is coulomb. SI unit क्या हो गया, coulomb हो गया। इसको दूसरे तरीके में अगर हम बोलें तो 1 coulomb is the quantity of electric charge which exert a force of 9 into 10 to the power 9 Newton on an equal charge placed at a distance of 1 meter from it. ये दूसरे शब्दों में क्या कहा गया कि 1 coulomb किसी भी चार्ज को एक प्लेस से एक मीटर के डिस्टेंस तक प्लेस करने में 9 into ten to the power nine newton का फोर्स लगता है, जिसे 1 coulomb कहते हैं। लेकिन इसको मत समझिए, हम इसको समझिए जिसे हम पहले कहें कि किसी कंडक्टर में एक एम्पियर की करंट एक सेकंड तक फ्लो कराने में जितना भी इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है उसे हम 1 coulomb कहते हैं। तो पूछोगे कि सर कितना फ्लो करता है इलेक्ट्रॉन, तो देखो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. देखो यदि चार्ज है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 1 मान लेते, कितना मानेंगे, 1। तो if charge is 1 coulomb, यदि चार्ज एक coulomb है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, 1 coulomb तब समझ में आ गया। तो 1 coulomb में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो लिखेंगे 1 by one point six into ten to the power minus nineteen into one, यानी अगर इसको हम बोलें सीधे साधे बात में तो six point two five into ten to the power eighteen electron flow करते हैं। 1 coulomb में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? Six point two five into ten to the power eighteen electron, अर्थात six two five zero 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 zero, यानी सिक्स टू फाइव और सिक्सटीन ज़ीरो लगा दो। अब काउंट कर लो, उतना इलेक्ट्रॉन जो होता है 1 सेकेंड में फ्लो कर जाता है, यानी कि 1 coulomb में इतना चार्ज होता है, कितना? इतना इलेक्ट्रॉन के बराबर। एक इलेक्ट्रॉन का तो चार्ज पता है one point six into ten to power minus nineteen, तो इतना इलेक्ट्रॉन का बताओ six point two five into ten to the power eighteen electron, इतना इलेक्ट्रॉन 1 coulomb में फ्लो करता है। ये चीज़ को समझना होगा। यानी the S I unit of electric charge is coulomb, that is equivalent to the charge contained in six point two five into ten to the power eighteen electron. यानी six point two five into ten to the power eighteen electron में जितना चार्ज होगा उसी को हम 1 coulomb कहेंगे, क्योंकि एक सेकेंड में जो फ्लो होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या वो होता है six point two five into ten to the power eighteen electron, एक सेकेंड में एक एम्पियर का करंट फ्लो कराने। तो इसे हम लोग कहते हैं coulomb. तो एसआई यूनिट होगा ये coulomb. तो ये था आज का वीडियो जिसमें हम Electric charge की बात करें, यानी कि जब भी दो ऑब्जेक्ट को सामने फ्रिक्शन करवाया जाता है तो उससे प्रोड्यूस होता है एक तरह का चार्ज। यानी जब इसमें फ्रिक्शन कराएंगे तो फ्रिक्शन कराने से क्या होता है, क्या होता है उसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो जाता है, जिसके कारण वो मैटर चार्ज हो जाते हैं। और जब वो चार्ज हो जाएंगे तो उसमें इलेक्ट्रिकली अट्रैक्शन और रिपल्सन का प्रॉपर्टीज आ जाएगा, आएगा कि नहीं, अट्रैक्शन और रिपल्सन का प्रॉपर्टीज आएगा, जिसे हम इलेक्ट्रिकली चार्ज कहेंगे। चार्ज का SI unit coulomb होता है। 1 coulomb में number of electron six point two five into ten to the power eighteen होता है। 1 इलेक्ट्रॉन में charge one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। 1 प्रोटॉन में charge positive one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। किसी भी एटम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन यानी कि वो पूरी तरह से न्यूट्रल होता है, यानी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या इक्वल होता है। जब उससे इलेक्ट्रॉन हट जाता है तो वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाते हैं, यानी उससे निकल गया, ट्रांसफ़र कर गया, जंप कर गया, तो वो पॉजिटिवली चार्ज मैटर हो जाते हैं। लेकिन जब किसी सब्सटेंस में इलेक्ट्रॉन कूद के आ चुके हैं तो उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, तो वह नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होते हैं। तो यहाँ तक आज हम समझे। अगली वीडियो जब लाएंगे तो वहाँ पर हम बताएंगे कि इस इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण ही करंट प्रोड्यूस होता है। कैसे, वो अगले वीडियो में बताएंगे कि करंट क्या है और करंट कैसे प्रोड्यूस होता है, कंडक्टर क्या है, इंसुलेटर क्या है। तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।